सबी प्रेस के साथियों का सिरी नगर के हमारे पार्टी हेड़कॉर्टर में आपका स्वागत करता हूँ आज जो प्रेस कांफरेंस है हमारी तरफ से पहले में हमारे सीनियर मोस्ट लीडर फार्मर पीसीसी प्रेज़न्ट पीरज़ादा साहब हमारे सीनियर लीडर और सीनियर वाइस प्रेज़न्ट मोंगा साहब ग्लाम निभी मोंगा साहब हमारे सीनियर वाइस प्रेज़न्ट चार्ज हैड़कॉर्टर महमद अनौर बड़ साहब और हमारे बहुत ही सीनियर लीडर स्टेट वाइस प्रेजडेंट अब्लविनी खान साथ आज जो हमारी प्रेस ब्रीफिंग है यह जो सीरीज आफ अटेक, टेरिस्ट अटेक हो रहे है इस पे हमें बहुत ही चिंता है, ओंगरिस पार्टी को और आज इस जो यह टेरिस्ट अक्ट हुए है, जो यह हमारे फोज के जवान अभी जखमी हुए बदरवा में पांच जखमी हुए, एक S.P.O. जखमी हुआ उठवा में रात को अटेक हुआ, एक सिविलियन और शायद दो मिल्टेंट्स मारे गए इसी तरह से कुछ दिन पहले रियासी में जो यात्रा पे अटेक हुआ, जिसमें दास हमारे यात्रा के लोग और 34 जखमी हुए, तो यह जो सीरीज आफ अटेक हुँ रहे हैं, इस चीज की बड़ी चिंता है हमां, यह क्या हो रहा है इस हमारे स्टेट में और सिक्योर्टी फोर्स कर क्या रहे हैं, सरकार कर क्या रहे हैं, जिस सरकार ने पिछले पूरे पार्लेमेंट के अंदर डंडोरा पीटा, कि हमने जमु कश्मीर की हालात सुदारी 377 हडा के, यहां यूटी बना के, तो पूरे पार्लेमेंट के अंदर इस नाम पे उन्होंने वोड भी मांगा, तो आप सब जानते हैं, आप उनकी स्पीच सुनिए, चाहे वो हो मिनिस्टर साब है, चाहे प्राइमिनिस्टर साब है, चाहे बीजेपी के दूसरे बड़े लीडर है, राजनात सिंग जी वह गया है, लेकिन आज हालात कहां पहुंची है, कि सीरीज आफ अटैक्स, कंटीन निवस्टी जमू किश्मीर में हो रहे हैं, और मैं प्राइमिनिस्टर साब को याद दिलाना चाहता हूँ, जब हमारे मनमौन सिंग जी प्राइमिनिस्टर थे, उस वक्त वो बार बार एक बात दोराते थे, कि मनमौन जी आपके पास आर्मी है, आपके पास बीस एफ है, आ बिलिटेंड आते कहां से, और यही क्वेश्टन में आज प्राइमिनिस्टर साब को और होमिनिस्टर साब को और डिफेनिस्टर साब को कहना चाहता हूँ, कि आपका सवाल में आपको ही बताना चाहता हूँ, आपको ही पूछना चाहता हूँ, कि आपके पास आर्मी भी है, security forces भी है वियस अब भी है ये militants ये terrorists आते कहां से लहाजा हम चाहते हैं Congress चाहती है कि जमो कश्मीर की हालाद सुद्रे ये militancy free zone बने यहां जो ये terrorist आ रहे हैं इनको रोका जाए जो ये killing हो रही है इसको रोका जाए आने वाले दिनों में अमरनाद जी यात्रा भी हो रही है ऐसा ना हो खुदा न करे कोई ऐसा incident हो जिससे हमें पच्टाना पड़े security को चाको चोबन करना पड़ेगा security को आपको access करना पड़ेगा ये जो आप बाशन और दावे देते हैं दावे तब करो जब जमीनी सता पे आप दाओं को सही माने में implement करो 35 साल से militancy है हमने कभी नहीं कहा कि हमने खत्म की हाँ हमारे time में जब 2002 में हमारी government थी बिलकुल शुद था माहोल अच्छे जलसे थे सब कुछ था लेकिन हमने नहीं कहा हमने कहा militancy कभी कम कभी ज्यादा लेकिन 35 साल से ये खत्म हुई ही नहीं लेकिन आप बहुत बड़े बड़े और हम मिनिस्टर तो लहाजा जो हुआ है उसको हम सकत कड़े अलफाज में उसको कंडम करते हैं और हमें बहुत दुख है कांग्रेस पार्टी को बहुत दुख है कांग्रेस पार्टी चाहती है कि हालात सुद्रे जमु कश्मीर में टूर्स्ट का फ्लो बढ़े जमु कश्मीर के लोग खुशाल जिन्दगी हुजारे खुशाली की तरफ जाए खुशाली की तरफ बढ़े जमु कश्मीर और यहां इमिजेट्री एलेक्शन हो लोगों की सरकार बने यह हम चाहते हैं